अपने चेहरे की चमक को बरकरार रखने के लिए हम कितना कुछ ट्राई करते हैं, अच्छी अच्छी क्रीमें लगाते हैं, अच्छे से अच्छा फेशियल कराते हैं, अच्छे अच्छे फेस पैक लगाते हैं, लेकिन इन सब के बावजूद भी कई बार हमारे चेहरे के ऊपर ग्लो नहीं आ पाता, क्योंकि चेहरे के ऊपर दाग धब्बे बहुत ज़्यादा होते हैं, अनइवन स्किन होती है या चेहरे के ऊपर धूप की वजह से सनबर्न हो जाता है, डी टैन हो जाता है, जिसके कारण हमारा चेहरा मुरझाया हुआ सा दिखाई देता है, कुमलाया हुआ सा दिखाई देता है। गर्मी में खासकर ये प्रॉब्लम आ ही जाती है। अगर आप भी इस समस्या से परेशान हैं तो इस खूबसूरत से फेस पैक को मेरे साथ तैयार कर लीजिए। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप? I hope आप सब लोग खुश होंगे। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कच्चा आलू। उसको आपने अच्छे तरीके से धो लेना है और कद्दूकस कर लेना है। हमें यहाँ पर आलू का रस चाहिए एक चम्मच के करीब। ठीक है जी, ये देखिए, ये देखिए एक चम्मच आलू का रस हमने निचोड़ लिया है। फ्रेंड्स, ये जो आलू बच गया इसको फेंकेंगे नहीं। इस रेमेडी का इस्तेमाल करने से पहले हम इससे अपने चेहरे के ऊपर दो मिनट मसाज करेंगे। ठीक है जी, आलू के अंदर ब्लीच प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसीलिए ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है। ये हमारी अनइवन स्किन को एक सार करने में हेल्प करता है, हमारे चेहरे के ऊपर ग्लो लेकर आता है। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक ही चम्मच टमाटर का रस। टमाटर का रस विटामिन सी से भरपूर होता है और ये हमारे चेहरे के ऊपर चमक लेकर आता है। जैसे ये खुद खूबसूरत है ना, ऐसे ही हमारे स्किन को खूबसूरत बना देता है। एक चम्मच हमने ले लिया टमाटर का रस। टमाटर का रस ओपन पोर्स को भी मिनिमाइज़ करता है। ठीक है जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब हनी। फ्रेंड्स, अगर आप हनी नहीं लेना चाहते तो आप यहाँ पर चौथाई चम्मच के करीब ग्लिसरीन यूज़ कर सकते हो। ठीक है जी, जिन लोगों की स्किन ड्राई है वो यहाँ पर हनी या ग्लिसरीन को ज़रूर यूज़ करें। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। ड्राई स्किन वाले इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे। इन दोनों में से जो भी चीज़ उनकी स्किन को सूट करती है वो इसमें ज़रूर ऐड करें। ठीक है जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे चुटकी भर कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी हमारे रंग को निखारेगी, हमारी स्किन को खूबसूरत बनाती है, ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को भी लाइट करती है। ठीक है जी, अब हमने इसमें ऐड करना है चौथाई चम्मच के करीब नींबू का रस। फ्रेंड्स, नींबू का रस सिर्फ वो लोग ही यूज़ करेंगे जिनको नींबू सूट करता है, वरना यहाँ पर नींबू के रस को स्किप कर दीजिए आप। ठीक है जी, लास्ट में हम ऐड करेंगे चौथाई चम्मच के करीब नारियल का तेल। फ्रेंड्स, जिन लोगों की स्किन ड्राई है वो नारियल के तेल को ज़रूर ऐड करें। ठीक है जी, और जिन लोगों की स्किन ऑयली है वो यहाँ पर तीन से चार ड्रॉप डाल लीजिए।
आपको बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम आपकी स्किन ऑयली है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसमें तीन से चार बूंदे नारियल के तेल की ऐड करोगे, जब आप अपने फेस को वॉश करोगे ना, आपके चेहरे के ऊपर एक अजीब सी बहुत ही प्यारी सी चमक आ जाएगी। इसीलिए मैं बोलती हूँ कि नारियल का तेल हमारी स्किन के लिए बहुत बेस्ट है। नारियल का तेल हमारे चेहरे के ऊपर एंटी एजिंग का काम करता है, चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है, हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज भी रखता है। ठीक है जी, अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। रेमेडी बिल्कुल रेडी है। अब हमने क्या करना है, इसमें से आधा चम्मच हमने इस रेमेडी को लेना है और ये जो हमारा पल्प बच गया था इसके ऊपर हमने इसको डाल लेना है, यानी कि इसके अंदर ये सारा रस चला जाए, हमारी ये रेमेडी चली जाए। हमने अब इससे अपने चेहरे के ऊपर दो मिनट मसाज देनी है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको बोल दूँ, बता दूँ कि अगर आपके फेस के ऊपर कुछ लगा है तो पहले आप अपने फेस को अपने फेस वॉश से वॉश कर लीजिए, उसके बाद आप इसका इस्तेमाल कीजिए। मेरे फेस के ऊपर इस समय कुछ नहीं लगा, सिर्फ लिपस्टिक लगी हुई है, इसीलिए मैं अपने फेस को साफ़ नहीं कर रही। लेकिन अगर आपके फेस के ऊपर मेकअप लगा है या आपके फेस के ऊपर धूल मिट्टी लगी है तो पहले आप इसको साफ़ कर लें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। क्योंकि फ्रेंड्स, मेकअप की वजह से, धूल मिट्टी की वजह से अगर हमारी स्किन के जो पोर्स हैं वो बंद होते हैं। अगर हमने बंद पोर्स के ऊपर अपना फेस पैक लगाया तो हमारी स्किन को बहुत नुकसान होगा, दाने निकल आएंगे, बहुत ही जल्दी दाने आ जाते हैं। आप फेस पैक लगाते हो अपनी स्किन को खूबसूरत बनाने के लिए, ग्लोइंग बनाने के लिए, फ्लॉलेस बनाने के लिए, लेकिन अगर आपने अपने बंद पोर्स के ऊपर अपना फेस पैक लगा लिया तो आपको बहुत ही ज़्यादा नुकसान होगा। इसीलिए मैं आपको हमेशा बार-बार बोलती हूँ कि फेस पैक लगाने से पहले फेस को साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स, वैसे तो हमने आलू के पल्प में से उसके रस को अलग कर लिया था, लेकिन रस निकालने के बावजूद भी इस आलू के पल्प में बहुत सारा रस बचा रहता है। हमने इसका इस्तेमाल करना है, इसको फेंकना नहीं है, क्योंकि आलू का रस हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमारी स्किन को इवन करता है, सनबर्न को ठीक करता है, हमारी स्किन के ऊपर ग्लो तो लाता ही लाता है। देखिए, मसाज करते हुए दो मिनट हो गए हैं। अब पहले मैं अपनी लिपस्टिक को साफ़ कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, मैंने लिपस्टिक साफ़ कर ली है, लेकिन मैं अपने फेस को वॉश नहीं करूँगी, मैं डायरेक्ट इसी के ऊपर अपना फेस पैक लगाऊंगी। अब हमने लास्ट में इस रेमेडी में यूज़ करना है थोड़ा सा मुल्तानी मिट्टी, थोड़ा सा यानी कि आधा चम्मच के करीब हम ले रहे हैं मुल्तानी मिट्टी। फ्रेंड्स, अगर आपको मुल्तानी मिट्टी सूट नहीं करती तो आप मुल्तानी मिट्टी की जगह बेसन ले सकते हो या मसूर दाल का पाउडर ले सकते हो। हमने मुल्तानी मिट्टी ज़्यादा नहीं लेनी, मैंने इसलिए इसमें थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी ऐड की है कि ये फेस पैक हमारे चेहरे के ऊपर आसानी से टिक जाए और हमें हमारे फेस पैक के पूरे बेनिफिट मिलें। ठीक है जी।
फ्रेंड्स देखिए ये अभी भी लिक्विड है, आप डालना चाहो तो इसमें डाल सकते हो, नहीं डालना चाहो तो आप इसको स्किप कर सकते हो। आप इसको कॉटन की हेल्प से अपने पूरे फेस के ऊपर लगा लीजिए। अब मैं इस रेमेडी को अपने पूरे फेस के ऊपर अच्छे तरीके से लगा लूँगी। पहले मैं इस रेमेडी को एक बार अपने फेस के ऊपर लगाऊंगी, पाँच सात मिनट इसको छोड़ूंगी। उसके बाद जो मेरी बची हुई रेमेडी है मैं इसका दोबारा से इस्तेमाल कर लूँगी। यानी कि मैंने इसको रखना नहीं है, इसको अपने पूरे फेस के ऊपर लगा लेना है। यानी कि आप इस रेमेडी को पंद्रह से बीस मिनट अपने चेहरे के ऊपर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। जब आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करके अपने फेस को वॉश करोगे, आप बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाओगे अपनी स्किन को देखकर। फेस पैक में मुल्तानी मिट्टी कम ही ऐड किया कीजिए, क्योंकि मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक जब हम बनाते हैं, जिस समय हमने बनाया उस समय तो वो लिक्विड होता है, लेकिन दो चार बार ब्रश को अपने फेस के ऊपर लगा लिया तो ये धीरे धीरे अपने आप थिक हो जाता है। अगर आप पहले ही थिक बनाओगे तो ढंग से आपके फेस के ऊपर ये फेस पैक टिक ही लग ही नहीं पाएगा। मैं आप सबसे एक बात ज़रूर बोलूँगी कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और पास बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि जब मैं नई वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए। फ्रेंड्स, मैंने आप सभी को बता दिया है कि इस फेस पैक को सभी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बस वो लोग ही इसका इस्तेमाल ना करें जिनको इस फेस पैक में डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, उनकी स्किन को नुकसान हो सकता है, वरना ये हर किसी की स्किन के ऊपर गजब के रिजल्ट्स लेकर आता है। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ बता दूं कि कई लोग मुझसे ये पूछते हैं कि मैम हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा इंग्रेडिएंट हमारी स्किन को सूट करता है, कौन सा नहीं करता। तो मैं उनको बता दूं कि आप इस फेस पैक को बना लीजिए, ठीक है जी। बनाकर वो बोल रहे थे कि मैं अपने हैंड पे चेक कर सकती हूँ। मैं आपको यहाँ बताऊँ, हमारे हैंड और जो फेस की स्किन है वो बहुत अलग है। ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। इसमें हम जैसे किचन में काम करते हैं तो ये सेंसिटिव नहीं रहती। लेकिन अगर आपको नहीं पता कि कौन सा फेस पैक आपकी स्किन को सूट करेगा, कोई फेस पैक आपकी स्किन को एलर्जी तो नहीं कर देगा, तो आप पैच टेस्ट करके देख लीजिए। अब पैच टेस्ट कैसे करना है, फेस पैक को आपने बना लिया और आप यहाँ पर लगा के देख लीजिए, इतने से हिस्से में लगा के देख लीजिए। यहाँ पर आपने इस फेस पैक को लगाया, आप एक दिन का वेट कीजिए। जहाँ पर आपने इस फेस पैक को लगाया है, अगर वहाँ पर ईचिंग नहीं होती, रेडनेस नहीं आती, दाने नहीं निकलते, it means ये फेस पैक आपको सूट करेगा। इसमें डाले गए सभी इंग्रेडिएंट आपकी स्किन के लिए सूटेबल है, आप इसको आराम से लगा सकते हो, आपकी स्किन को कोई नुकसान नहीं होगा। फ्रेंड्स, यहाँ मैं एक दिन का वेट करने के लिए इसीलिए बोल रही हूँ ताकि एक दिन के अंदर अगर कोई एलर्जी होनी होती है तो पता चल जाता है, ठीक है जी।
और गर्मी है, आपने बहुत सारा पानी पीना है, क्योंकि इंटरनल और एक्सटर्नल मिलकर ही हमारे चेहरे के ऊपर ग्लो लाते हैं। मैं आपको अपनी हर वीडियो में बोलती हूँ। और नाइट skin care बहुत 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 ज़रूरी है। नाइट में जब आप अपने अपने फेस को वॉश करते हो, उसके बाद कोई ना कोई क्रीम मॉइस्चराइज़र लगाकर ज़रूर सोएं, क्योंकि रात को जब हम सोते हैं तो हमारी स्किन अपने डैमेज टिश्यूज़ को रिपेयर करती है। वैसे तो उसका काम है, वो तो रिपेयर करेगी ही करेगी, आप चाहे अपने फेस के ऊपर कुछ लगाओ चाहे ना लगाओ, बट आप ये सोचिए कि वो तो एक अपना काम कर रही है, लेकिन अगर आपने कोई क्रीम लगा ली या कोई सीरम लगा लिया तो उसको एक हेल्पिंग हैंड मिल जाएगा, जिससे ये जो रिपेयरिंग स्पीड है वो दोगुनी हो जाएगी और आपकी स्किन लंबे समय तक स्वस्थ रहेगी, ग्लोइंग रहेगी, यंग रहेगी। इसीलिए ख़ास इस बात का आपने ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, इस फेस पैक को आप हफ्ते में तीन बार लगाइए, हफ्ते में चार बार लगाइए, डेली भी लगा सकते हो। लेकिन अगर डेली लगा रहे हो तो एक बात ध्यान रखनी है कि आपने अपने फेस पैक को ज़्यादा ड्राई नहीं करना, ठीक है जी। देखिए फ्रेंड्स, फेस पैक लग चुका है। अब मैं आपको मिलती हूँ दस मिनट के बाद। देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए, मैं आपको अपना फेस साफ करके दिखाती हूँ। पहले थोड़ा इसको गीला कर लूँ। देखिए स्किन इतने अच्छे तरीके से ग्लो करती है। अगर हम इसका रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को भी लाइट करता है। स्किन को एक सार करने के लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी है। यूज़ ज़रूर करके देखिए और अपने रिव्यू मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए कि आपकी स्किन के ऊपर ये कैसा Result लेकर आया है। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल Result. Result देख सकते हो, बहुत ही खूबसूरत Result आता है। अब टाइम है अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपना बनाया मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ। आप भी अपने फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर किया कीजिए और ये ज़रूर बताया कीजिए कि आप किस सिटी से वीडियो देख रहे हो, बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप भी इस प्यारे से खूबसूरत से फेस पैक को बनाएं और इन गर्मियों में भी अपने स्किन के ऊपर हमेशा ग्लो को बनाए रखें। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।